next up कितने users अभी connected है उसका data client site पर चाहिए तो उसके लिए service हमने बना रखी है तो necessary code server site पर introduce करेंगे and accordingly necessary code client site पर introduce करना होगा let's start अब किसका नंबर है यह extract info using fs service यह हो चुका है यह हो आप किसका number टेस्ट को यह मैंनी चाहिए है यह चाहिए तो यह कॉपी कर लेता है अब यह जो विडियोबस है यूजर काउंट यूजर नेम और लॉग इन ताइम लॉग्द नुजर्स यह विडियोबल टॉप ले जाना है टॉप पे डिकलेरेशन के लिए अलग सेक्शन बना रुक है हमने यह है यूजर काउंट यूजर नेम लॉगिन टाइम अब आइडिया दिखेंगे हम क्लान सेट पे क्या भीजेंगे जैसे fs प्रिफिक्स रख रहा है वैसे हम यूजर सर्विस के लिए यूएस रखते हैं कम से कम रखनी कुछिश करते हैं और यूजर्स काउंट के लिए यूजर्स काउंट 3 है तो हमने टेस्टिंग के लूपन प्रिंट करा है अब यहां पर दोना क्लाइंट साइट पर डेटा बेजना है तो इस तरह से बेजेंगे यूजर्स रख डाश यूए उसर शर्विस डैश यूटो शर्विस डाश यूट्री ऐसर सर्विस डाश टी वां टाइं यूजर्स डाश टी- तू अ तो यह फील्ड नेम भी बनाने होंगे हमको और हम जो नेम वाल्यू पेर भीजेंगे उसमें यह तो चलो constant है यह तो dynamic है 1,2,3,1,2,3 तो हमें एक array देना पड़ेगा field name के लिए और चाहे तो बैता करने है कि इसको सब जनरल ही ले ले लेता है cat field name और let's say 21 21 की ज़रुत नहीं पड़ेगी अलागी उसर पाउंट यूसर नेम लॉग इंटाइम और आए शायद लूप लगाने के लिए लूग दिया होगा अभी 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 लिखेगा माद टेस्ट कर लो फिर सब लिखा दो अब अगर नल है यह fs succeeded 1 अब यह देखें copy paste में गलती हुई है पीस्ट्रे सेशन की गलती है वो अभी पकड़ में आई है copy paste के रहे से हुए mem succeeded 1 mem succeeded 0 तो यह fs succeeded 1 तो यह fs succeeded 0 जाना चाहिए अब चुक्क अभी fail नहीं हुआ है इसलिए पकड़ में नहीं है fs succeeded 0 तो पहले आपके correction कर लिजे बहुत से डभी तो यह कोरा थापके रहते है के गीस्ट्रे सपस्गे देने घ। क dibujने अब और एक काम करते हैं, not equal to null, तो ये सब कोड एक सेक्शन में दे लिया, और इसके else section में लिए पार्ट आ जाएगा, इंदेशन से मिर्कल भी कोई मतलब दे लिया, मतला है, तो यूूसरusta निकां लिया, था यूसर रषपस्चा अचा है, तो दूछ दे लिया, ओ सब्सक्όर निकाल लिया ओ判 वूसर कॉंट लिया, और बहिगा निकाल लिया, तो तो ईसर अक्ट अक्ट बग तो टूड को, तो तो पनल डिक़्रोड था यू आएंटी 64 यह यूजर काउंट वेडियाबल किस टाइप का लिया है आएंटी लिया है ठीक है डाजन मेंटर रिस्पांस भीजते वक्त उसको मैं आएंटी 64 रख रहा है आएंटी 32 भी रख सकते पर अब निगेटिव दो होना नहीं है यह तो ऊपर थोड़ा सा करेक्शन कर ले यह आएंटी 64 भी आना कि यूज फिगर है यूज एंटी 22 छ्याहनन है 2 रिकशन कर दाएंटी 22 रिकशन क पने में है एंटी 32 कॉमा यूजर कॉम्ट इसको कमेंट बनाल सकते हैं इसको अब लूप चला लूप के फर्स साइकल पर क्या तैयार होना चाहिए यूएस यूवन एंड यूएस टी वन तो s printf fieldname,us u %d,i अब इस fieldname के अगेंस अपने को username रख रहा है तो tcp action response set string response,fieldname,username जहें चेक कर लेता हूँ प्रोपर्टी का नाब क्या लिया है fieldname मिलिया है ठीक है अरे fieldname नाम से लिया है तब होगा क्या फर्स साइकल में IQ 0 है तो us-u1 यह हो गया अगरे साइकल में us-u2 us-u3 us-u4 कितने बनेंगे यह डिपेंड करता है तो यह string set होगी next s-printf fieldname,us t %d,i plus1 then tcp action response,set string,response, fieldname,login time और यह इं दो मेथर्स को कॉल करने के बाद तो सबसे पहले लूप में information extract कर ली फिर fieldname बनाया response में डाल दिया fieldname मनाया response में डाल दिया इसको comment कर दिते हैं हो गया server site को काम we are done else में जाता है मता कुछ गरबड है तो us-succeeded 0 if में गया but the users not equal to the site compile गरने के लिए अपने पास compile server monitor app.sh ठीक है गलती है user count undeclared get logged in users ठीक है वो user service को include नहीं किया है user count के लिए क्यों दे रहा है our feed name में उने री रा ठीक है Lets access to user count kleiner % 4 customer ď owbook email에게 user count ठीक है इडियर बचारक्छ कर दे ऐगा mere टीक है, धहीं बचार कुरस्यकों डीक है alluded संसे रा पी अ ind located, ate जीत रेक्ला कूई, अच्यकों के अचरम किया था 1 tua , एडियली यूजर्स काउंट यह यह यूजर्स काउंट है यह इसक्टा यह इसक्ट के लिए रखे है साहर बाला पार्ट हो गया अब क्लाइंट साइड वाला पार्ट अब चुकि मर्टिपल यूजर्स हो सकते हैं तो कुछ डेटा स्ट्रक्शन बराबर सोचना पढ़ेगा इंट यूजर्स यूजर्स कांट फस्टेट एक काम करके नहीं अलग से यहां तो पिन ले सकते हैं यूजर्स अब यूजर्स यूजर्स अब यूजर्स अब यूजर्स वो सकते हैं अब multiple users हो सकता है तो एक तरीका तो यह है कि link list हो करे कुछ maintain करें दूसरा तरीका यह है कि link list maintain ना करें dynamic allocation array type का ही होता जाए तो वो तरीका इस समाल कर रहे हैं अब अगर मांद दो तीन users है तो array of three pointers, फिर हर एक के अगे, बिल्कुल जितनी memory required, उतनी लेना है, अपने को ऐसा कुछ करना है, देखते हो कैसे होगा, let's see, client-side की method कौन सी call होगी, getString, जो क्या return करेगी, cash start return करेगी, तो इस allocation के बारे में जो अपने को सोचना ही नहीं पड़ेगा, अपने को सिर्के आरे, आप pointers लेना है, ले एक रारे, कि आम अन्दो है अग्तान्नेंदे, गिह बा this is a 었던 वे कारे है, बाहीं, वोग्णू आ si बिल्ल fancy है, आम भाह वहाई है, 3, nine, cf common include clencoder.h get byte stream long vim command layer client-side include cscl.h get string we don't have to worry about this allocation we just need a pointer back to our client and apart char star star users user names and char star star login times या फिर user name करें login times अजीब लगता है तो user name और login time तो सबसे बेले user count extract कर लेंगे फिर user count के बरो से जो user count होगा उतने हमको और या पॉइंटर्स बराने user name के लिए और login time के लिए बान में release भी करना है यह ध्यान रखना है पीज्ट डूंट राइइन एनिस अधर बेले बर्म में सबसे है कुछ लीख नहीं रखाया सोचते सोचते बना रहो आपका भी यह एकवाइटेटिवल होणाची करेग तो में आसे जिए तो मैं लगता हुआ है कुछ थीचा राश्यारा है यह कुछ आटारी है getServerState और serverState में वाएगा userState memfs or users एक काम और कर सकते है अपन count और इस लुक्स बेटर user से रेलेटर है तो सिर्ड काउंट ठीक है नेम ठीक है वाएगा वर्ड वर्ड उसर तो userState यह mem है यह fs है चुकि multiple users है इसलिए अपन users वर्ड इस्तेमाल करते है get serverState request चलिए गई और ssmgm सक्सीडेट सक्सीडेर भी शही है अपने को भी लगेगा कि यो आंटी एक टी सक्सीडर वाला पार्ट लेना है फिर अगर ऐसा है तो बागी शिज आगी So SS.Users.Succeeded.Equal To TCP Connection रेकिए रॉपर रहे रहे रहे, response get urnt hit response, US ss.users.succeeded if ss.users.succeeded response,us-uc तो इससे अपने को क्या ग्यान मिल गया कि कितने यूजर से उतनी बार अब लूप चलेगा लूप चलने से पर अर्योप पॉइंटर्स तो मेमरी अरेकेट करनी पड़ेगी तो ss.users.name equal to char star star envelope size of char star into ss.users.fund तो अगर मान लोग उसके वेडियो तीन है तो तीन कारे बनेगा दो है तो दो कारे बनेगा similarly ss.users.time check कर लेप है फिर से क्या members है login time ले रख है login time equal to char star star ml of size of char star into ss.users.com अब लूप लगाने के लिए i variable लेगा तो imt ass.users.subsceded equal to 0 ज़रत नहीं है पर अगर किया है subject अठीक है for i equal to 0 i less than ss.users.count and plus plus अब अपने को इदर field name बना है तो उसके लिए भी वेडिबल चाहिए अरे ज़रत नहीं है आप इसको कम कर सकते हैं अब s printf field name comma us dash u percentage d comma i plus 1 फिर s printf field name comma sorry comma double code us dash क्या है t percentage d comma i plus 1 अब ये information हमको extract करना है तो ss.users.name of i equal to क्या extract करना है tcp connection response get string response comma field name again ss.users.name of i equal to tcp connection response get string response comma field name तो हर cycle पे एक एक string निकलती गई तो loop खत्म होगा तो ये name नाम का तीन element का area pointer इसी तर से login time time भी तीन element का area pointer और हर cycle पे वो जो return करेगा उसका base address अपने पास है तो सारा ग्यान अब एक तरस से ss में accumulate हो गया है अभी release नहीं करना है finally ss को लटा दिया है इतना compile करते है फिर ही update server में इधर print कराने का पूलाइड लस.frontslash.compile user state unknown type name 35 user state okay अब जहां information print कराई है अब अगर अगर आपन बाकी data types देख लेए तो कहीं pointer नहीं है मतला dynamic allocation वाला part नहीं जो release करना है तो यहां है तो ध्यान रखना है हर cycle के बाद यह memory release होना चाहिए यह तो घडबड हो जाएगी यह.. अब करो यह खूज मतलश गर इन यह जग अभर इन आप अहीं अभर इन यह ए. अभर यह तर फिर आपर यह अभर अभर इनप्रैट में डदिए अभर झींपर झींपर यूजर्स और हम जीवाय पाट सीखेंगे तो यह वाकी खुशूरत होगा हाला कि अप्लिकेशन को जज्च करने का यह थरीका नहीं होना चीए क्लाइंट से पे लुक एंद फिल कितना अच्छा दिख रहा है बहुत बड़ा अर्किटेक्चर है जो हमने किया है वह बड़ा इंप्लिमेंटेशन है वह प्राइंड नेटवर्क लेया है फिर कमांड लेया है फिर कॉमन लेयर उसकी फिर सर्विसेस लेयर इसके बाद इसके बाद if ss.users.succeeded तो कुछ करना है else printer unable to fetch user data और अबकी बाद घ्यान लगता है कि सर्वर साइट से जो सर्वर है उसको हम elevated user mode में चलाएंगे मना sudo का use करके चलाएंगे last time तो हमको memory information चाहिए थी और वो file system की information चाहिए थी तो बिना elevated privileges की मिल गए थी पर कौन-कौन user login करके बठाए प्लस आगे चलके जो port का काम करना है उसके लिए तो as a sudo as a root user ही जब चालू होता as a root user ही वो चालू होना चाहिए जनर्री डिस्करेश किया जाता है कि root user जैसे application नहीं चलना चाहिए पर कुछ applications के case पर वो irrelevant है कि वो बेकार है तरीका root user वाले rights होंगे या root user से compatible या root user से पालन है उतने rights होंगे तो ही वो server चलने से मतलब है नहीं तो application ही useless है अब यहाँ प्रिंटर चाहिए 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 पर्संटेश प्यार यू थो डी दी दी इसके अगेंस्ट क्या आना चाहिए है और यह पर्संटेश प्यारा यू थो इसके अगेंस्ट आपने को क्या इंफोरमेशन चाहिए जो यूसर काउंट है स्स.users.count for i equal to 0 i less than ss.users.count printf username %s यह % एक काम करते है 20s ले देते हैं पर 20s लेना सो सही नहीं है तो अलग अलग नहीं पहीं लगते है %s backslash n comma ss.name of i printf login time यह आई काम कर सकता है अलग से login time बार दिखाने की क्या ज़रा था यहाँ कर सकता है %s और यहाँ पर i comma ss dot login time of i चाहिए तो यहीं memory हाथ वाथ रिलीस भी कर सकता है print तो करा दिया है memory release करा दो but that's not a good idea आगे चलके जब हम जीवा वाला पार्ट करेंगे तो यह सही जगह नहीं है क्योंग यह print कर दिया तो release कर दो तो release करने का code यह सब खतम होने के बातारी में just double checking plus plus है भूल गया था मैं ठीकर यहाप यह. code to release dynamic allocations done for name part name and login time तरीका simple for और वो sleep बात में जेते for i equal to 0 i less than ss.users.found activity ss.users.name of i यह पार्ट फ्री होगा फिर free ss.users.login time of i तो हर cycle पर यह वारा पार्ट रिडीस किया यह लूप खाता हूं होने किया यह array भी तो हमने mlf के थुरू बना है तो इसको भी रिडीस करना है पर लूप खाता हूं हने किया फ्री ss.users.name free ss.users.login time किया पक प्रीक खाता हूं है यह लूप खाता है mm mg dot users dot name and essence dot users dot login time fine let's start the server cd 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 project server monitor sudo not from that server monitor app root password port number let's say 6070 client site client app localhost is equal elevated user mode means that you don't see six zero seven zero okay server monitor client six zero seven or localhost unable to fetch user data man map chunk invalid pointer oh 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 users is not equal to null, तो 0 बेज रहाओ, जबकि 1 जाना चाहिए है, और else में 0, ठीक है, अगें वो copy-paste, वो successfully वो information extract कर रहा है, पर मैंने 0 बेज दिया इदर से, succeeded के रहा है, तब 0 बेज दिया तो उदर वो मान रहा है कि नहीं फेच कर पाया, compile, server monitor app, 6070, ठीक है, भी socket create नहीं कर पा रहा है, वो release नहीं हो है, time लगता है, discussion कर चुक है, अभी network, जब सीख रहा है, ठीक है, थोड़ा सा time लगता है, इसको hide कर देता है, तो वो, उस call put लगता है कि इदर आ रहा है, इदर परेशान करता है, logged in user analytics, और यह कुछ भी प्रिम नहीं हो रहा है, अब की बार, at least unable to fetch नहीं क्यों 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 विफ में जाना है, vim, server monitor client time.c, usuc, printer, क्या तो यह लूप चली नहीं रहा है, अब यह अपन प्रिंट कराते है, error, logged in user कितने हैं यह print कराय था, यह कराय था, I don't remember, कर दूबब मेर्न ग्लिवड में खर्वारा चूल से लड़ ऐा कर दसे लगडार घर्वारा तर्वारा टूर्वारा थार थी अर्वार प्राभर फार च्यां रोड्डक्ड्ड लुड़ैं ग्लिग ऑ्ट उटारा लगार उटedel ख्यां ग। प्रिंट नहीं हो रहा है और वो बैक स्वेश एन नहीं दिया है और स्लीप मोड में गया है ठीक है यहां तो प्रिंट करा नहीं नहीं है यहां यह अपडेट सर्वर स्टेट यहां पे लॉग्डिन उसर कांट बैक स्टेशन देते हैं मैं यह था तो मॉनिटर पे फ्लश नहीं हो रहा था डिस्केशन हम कर चुके हैं क्या होता है पर अब क्या जीरो आ रहा है कि जिसके वैसे लूप चली नहीं रहा है तो जीरो क्यों आ रहा है चेक करना पड़ेगा कॉंपाइल रन करते हैं लॉप्ड इन उसर काउंट्स यूजर्स काउंट जीरो आ रहा है अब इक्तांग करते हैं कमांड प्रॉंट श्च प्रॉफल अडरे 10.0.0.9 लॉप्ड इन उसर कांट वन आ गया पर सेगमेंटेशन फार्ट कोल डॉप्ड तो इस्यू ही है कुछ i less than ss.users.count %s users.name of i and users.login time of i user's caster user's name user's count 1 to 1k सबसे अड़केशन हुआ user's count 1 to 1k सबसे अड़केशन हुआ user's count एक बार दूप चलेगा us u1 get string name of i okay my mistake big mistake big mistake yeah login time आना चाहिए login time वो जो क्या था ना ना रहा है user's test करके बुछ था कि i don't remember रहता ही आओगा हुआ गाट करलेते है यह प्रक्वोल से परे लोगिन करने हैं एक होड़ा है यह लोगिन खर्वार और 10.0.0.9 यह रखान दो यह कोर उसर बना रहता है addUserTest यह बड़ गया user count 3 fine final it is working बहुत सरी इस्यूस है systematic news को solve करते हैं विरी घर्थी आती है अब इसी अप्रोच से आप जो पोर्ट के लिए करना मना सबसब ले वो server count आएगा फिर यह टेक्निक सफना नहीं है server count आएगा तो फिर हरे के अगेंस कितने client connected है तो connected client count आएगा फिर हरे के अगेंस IP तो अभी आज जो मैंने किया है उससे आप हिंट लेकर complete कर सकते हैं पहले ऐसा कुछ सोच लेना कि क्या होना चाहिए जैसे यूएस यूसी था पोर सर्विस के लिए लिए पी एस पेश पेश पर सर्विस पीएस सर्वर कांट मांदो 3 है थोड़ी दे के लिए तो फिर क्या आएगा connected client कांट प्स connected client CC1 फिर IP प्स CC1 I1 फिर प्स मामनो चाहँ पनेकर दे फिर क्यों कांट मामनो आएगा प्स CC1 I2 फिर क क्यों क। प्स CC1 I2 फिर प्स CC1 I2 प्स CC1 I3 प्स CC2 फिर प्स ये भी आएगा, ps, port 1, उसके एकए port, connected client count है ये, ये पूरा patch, फिर repeat होगा, ps, port 2, ये dynamic है, ये dynamic है, ये सिर्ट टाटिक है, fix है, बाकि ये सब dynamic है, तो फील्ड नेम वाला जो तरीका मैंने अपना है वो लेकिया आप इस सब इन्फरमिशन सर्वर साइट से पांप करोगे क्लाइंट साइट पर सबसे यह ग्यान निकलेगा यह ग्यान निकलेगा तो ठीक है फिर अभी आज जैसे किया वैसी होगा यह शुद बेवल तो ट्राइट कीजिए का प्लीज अब लिखने का काम अब इसमें कहां कहां कुछ कुछ चेंजेस किया बताते जाता हूँ जो गेट सर्वर स्टेट अक्शन हैंडलर फंक्शन है उसमें सबसे टॉक पे यह फिल्ड ने बढ़ा लुग और फिर यूजर सर्विस सेक्शन मैं अजूम करना हूँ कि आप पूराना कर चुक है उपने उसर्विस सेक्शन पर यह पांच लाइन बढ़ेगी फिर से देखलो टॉप पे एक फिल्ड ने बढ़ा दिया फिर यह पांच लाइन पांच करके लिख लिए फिर हमने कमेंटिंग करने के लिए तो एकस्ताक इंफो यूजर शर्विस है यह उसक्री इकवल ू लार यहां से टिकना स्पर टिजिया फांच करके लिख ले кажется अगें फांच करके हां करेлемह दोटिया तो यह सर्वर साइट पे चेंज था, क्लाइंट साइट पे vm.c, क्लाइंट साइट पे, सबसे पहले, यह, टाइप डाइप बढ़ा लिया, यह पास करके लिए लिए, फिर यह सर्वर स्टेट है, उसमें यह एक लाइन बढ़ी, यूजर संद्र स्टेट स्पेस यूजर स्टेट स्टेट है, उसमें आईंट आय और फिल्ड नेम, यह दो लाइन उपर आई, उसके बाद यह स्स.users.succeeded equal to 0, यह वाली नहीं नहीं, उसके बाद वो memory वाला सेक्शन है, फिर file service वाला सेक्शन है, यह, ss.fs.succeeded वाला इफ पार्ट जो ख़तम हुआ है, उसके बाद, ss.users.succeeded equal to, यहां से आपको लिखना है, यह, first line जो दिख रही वहां से, पास्ट करके लिख लीजे, यहां तक का आएगा, यहां मैंने horrible गल्ती करी थी, field name तो बना लिया था, बराबर, us-t, पर यहां name भी रह गया था, तो login time का जो array बनाता हूँ, तीनों में garbage था, 3-4 जो बुजितने भी थे, next, update server state में, उपर एक आय नाम का variable बढ़ा लिया, क्योंकि लूप लगाना था, फिर, यह section बढ़ा, sleep के जस्ट पे रहे, यह part आएगा, आप जो पुराना बना चुके हो, उसमें, यह sleep पर ही line होगी आपके पास, उसके उपर और a section यहाएगा, तो pause करके लिख लीजे, अगें पॉस करके रहे, अगें पॉस करके रहे, यह दो, अब वो आखरी जो पार्ट है, वह बनाने की कोशिश की जिए अपरीज, थेंक यू,